तो हेलो एंड वेलकम अगें दोस्तों, बहुत हुआ जवान, कदर टू, एसार के सनी दियोल, वाईसा मॉंस्टर को भूल गया क्या, सालार को भूल गया है क्या, परफास का सॉलिड कमबेक है, सभी काफी लंबे समय से उम्मीद लगाए बैठे हैं और सालार वो बॉम्ब है जो सॉलिड तरीके से फटने वाला है सेप्टेंबर लास्ट में, क्योंकि टेलर पर बहुत ही साबधानी और जोरो पर काम चल रहा है डिरेक्टर परसान नील के द्वारा, बिलकुल रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, जिया दोस्तों कुछ दिन पहले अपडेट आई थी कि सा सालार का पहला सौंग आने वाला है, लेकिन नहीं आया, क्योंकि परसान नील ट्रेलर का जो एक्साइटमेंट है, बिलकुल खत्मा नहीं करना चाहते हैं, जन्ता के सामने, क्योंकि वो नहीं चाहते हैं, जो बेसबरी पबलिक में बनी पड़ी है, मूवी को लेकर, वो साला पर बहुत जोरो पर काम चल रहा है, अगर मैं आपको बता दू, तो किसी गाओं में, एक छोटे से गाओं में मूवी का सेटप लगा कर टेलर तयार करा जा रहा है, ताकि बाहर दुनिया से किसी का भी किसी भी रूप से कोई कनेक्टिविटी ना हो, कोई कॉन्टेक्ट ना पर तरीके से रिवील नहीं करा गया था, और एक्सन सिनिमा के किंग गैरेंटीर केजियेफ का कनेक्शन जरूर सेट करके बैठी हैं, इसलिए साइट ट्रेलर में बहुत साबधानी बरती जा रही है, तो सेप्टेंबर जो आ रहा है, सेप्टेंबर को पूरे सेप्टेंबर को हिला कर रख देंगे, सुरुवात इस सेप्टेंबर की बहुत धासू होने वाली है, से सार के स्टार्ट करेंगे, से सालार के साथ प्रवास फिनिस करेंगे, जहां दोस्तों सेप्टेंबर का स्टार्टिंग में ही आपको सालार का फाइनल ट्रेलर देखने को मिल सकता है, सेप्टमबर फॉस्स वीक में और साथ सेप्टमबर को जवान रिलीज हो ही रही है तो वही सब दिल थाम के बैट जाओ धमाका होने वाला है 2023 का सेप्टमबर मेमोरेबल रहने वाला है एतिहासिक रहने वाला है क्योंकि इस सेप्टेंबर में बॉलिवूर्ट से लेकर पैन इंडिया सिनिमा से लेकर साउथ इंडिस्टी के सारे रिकॉर्ड्स तूटने वाले हैं, कम समय में ज्यादा कमाई कौन सी फिल्म करेगी, यह सारे रिकॉर्ड तूटने वाले हैं, मैं तो यह सोच रहा हूँ सेप फटापट नीचे कमेंट बॉक्स पर अपनी राय चरू सेर करके जाना, बाकि मुवी रिवी और बॉक्स अप इससे जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए, और बालिवोड, हालिवोड और साउच फिल्मों की अपडेट्स के लिए हमार साथ ऐसी जुड़े रेना, और अगर चैनल पर नए हो, तो सब्सक्राइब जरू करना दूसरा, अंगोठे वाला बटन दबा के वीडियो को, लाइक जरू करना मिल तेगली वीडियो में, जैहित!